हाय एवरीवन, आप सभी का चैनल में स्वागत है। आज हम करेंगे ऑथर जॉन कीट्स से रिलेटेड एमसीक्यूज़। सो जिन्होंने पहले अभी तक जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को ग्रो कीजिए, जिससे कि आपको और भी अच्छे और भी ऑथेंटिक मटेरियल इस प्लेटफॉर्म पे, इस यूट्यूब चैनल से मिल सके। एंड uh, हम इसमें और भी क्वेश्चंस करेंगे। आप लोगों का जो भी फीडबैक है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के मेंशन कीजिए करें। अगर आपको कोई क्वेश्चन भी पूछना है, even then I am answerable, मैं आपको आंसर दूंगी जहां आपको समझ में ना आए। So let's begin with the topic. सबसे पहला क्वेश्चन है जॉन कीट्स का related. The very dash the very world is like a bell to toll me back from thee to my soul self. ये जो वर्ल्ड है ये एक बेल की तरह है जो मुझे वापस बुलाती है मेरे अपने आप, मतलब टू फ्रॉम दी, मतलब वहाँ से बुलाती है to, to my soul self, अपनी आत्मा को बुलाने के लिए। तो ये एक्चुअली कहाँ से ली गई है? अब इसमें आपको ऑप्शन दिए हैं कि यहाँ पर which word आना चाहिए, ऑप्शन में यहाँ पर क्या वर्ड आना चाहिए। ऑप्शन है बर्ड, इमॉर्टल, फॉर, फॉरलॉम और फैंसी। तो अगर आपको याद हो तो ये जॉन कीट की फॉरलॉम से ली गई है, एक कंप्लीट एक्सट्रैक्ट है जॉन कीट का, जिसमें इन्होंने ओड टू नाइटिंगल से इसको मेंशन किया है। ओड टू नाइटिंगल आपको पता होना चाहिए थी, 1819 पे आई थी। और इसमें चार्म डी मैजिक केसमेंट जो ओपन होता है फोम की तरह, फोम आप जानते हैं झाग की तरह, ऑफ पेरलिशियस सीज, तो उससे रिलेटेड है। तो उस मतलब उस वहाँ से ये लाइनों को लिया गया है, किससे? ओड टू नाइटिंगल से। तो forlorn is the right answer. Moving on to the next question. Next चलते हैं, जस्ट अ मिनट, यस, ये इस तरीके से करना पड़ा आज जिससे कि आप लोगों को आसानी से क्वेश्चन दिख जाए और आप लोगों को कोई प्रॉब्लम भी ना हो, इसलिए ये फॉर्मेट तैयार किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following poem by Keats uses the Spenserian stanzas? Spenserian stanzas John Keats की किससे ली गई है? तो जो जॉन कीट की the Eve of Saint Agnes है, the Eve of Saint Agnes, ये एक पोयम है जो 42 स्टेंजाज में लिखी गई है जॉन कीट के द्वारा। कब लिखी गई थी? 1819 में लिखी गई थी। 1819 में ये लिखी गई थी।
और पब्लिश हुई थी 1820 में। तो डेट एक्चुअली कभी-कभी examiner date of publication, date of return भी पूछ लेते हैं। तो 1819 में तो ये लिखी गई और 1820 में ये पब्लिश हुई। कौन पब्लिश हुई? The Eve of Saint Agnes. I hope this is clear to everyone. Moving on to the next question, third question है, the island setting of Latmos figured in Keats. तो जो लैटमॉस फिगर्ड है, फिगर है, जो कार्य इन्हो-, जो वर्क इन्होंने किया है, ये कौन सी जगह पे, मतलब कौन से आइलैंड की सेटिंग से लिया गया है? तो लैम, जो ये लैमटॉस है, अगर हम इसकी बात करें तो ये आइलैंड कीट ने एंडमियन, एंडमियन में जगह है, वहाँ है, उस वहाँ से इन्होंने इसको क्या किया है, लिया गया है। सेटिंग इसकी वहाँ से है। कहाँ से है? It is the island figured in Keats Endymion. हम इसकी जगह कहाँ देखते हैं? लैटमॉस को जो फिगर किया है वो एंडमियन में जो उनका काम है उसमें हमें दिखाई देती है। और एंडमियन 1817 में लिखी गई थी और 1818 में पब्लिश हुई थी। आपको मैं ये इसलिए एक्सप्लेन कर रही हूँ जिससे कि आपको पूरा आंसर का अंदर तक का हिस्सा पता चल जाए, जिससे कि क्वेश्चन से रिलेटेड और कितने क्वेश्चन बन सकते हैं। तो मैंने आपको रिटर्न एंड पब्लिकेशन डेट भी बता दी जो एग्जाम में अक्सर पूछी जाती हैं। आप जो भी ये तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप एलटी उत्तराखंड की कर रहे हैं, चाहे आप किसी भी एलटी की कर रहे हो, या आप टीजीटी की कर रहे हो, पीजीटी की कर रहे हो, तो वहाँ पर जीआईसी की कर रहे हो, ये सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक ही तैयारी से आप कई एग्जाम को ब्रेक थ्रू कर सकते हो। Yes, moving on to the next question. Question fourth है आपका, with what does the speaker claim to be half in love in, half in love in, ये किससे क्लेम कर रहा है ओड टू नाइटिंगेल में? तो ये ओड टू नाइटिंगेल में ये the peace that comes with death, जो मरने के बाद, मरने के बाद जो शांति मिलती है उसकी बात कर रहे हैं। ठीक है, ये क्लेम तब कर रहे हैं। और 1820 में आया था ये वर्क, अगर आपको बार-बार मैं पहले भी बता चुकी हूँ, तो this is the right answer. Moving on to the next question, fifth question पे चलते हैं। Just a minute, this is the fifth question. Fifth question है, one of the most quoted statements on poetry by John Keats is reproduced with blanks below. अब एक पोइट्री का कुछ सेक्शन है, इसको भरना है आपने, ठीक है। Complete the statement with correct word, आपको यहाँ पर करेक्ट वर्ड को डालना है। क्वेश्चन इस तरीके से है, if poetry dash as naturally as the leaves to tree it dash at all. देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत बार पूछी जाती है।
ये एक्चुअली जो लाइन है, पहले मैं आपको इसकी लाइन बता दूँ। तो कहता है if poetry come as C O M E come as अभी आपको मैं ऑप्शन दिखाती हूँ तो आपको पता चल जाएगा, ऑप्शन से आपको पता चलेगा। This is the option. कहता है यदि पोएट्री, यदि यहाँ से देखते हैं, yes, if poetry come not as naturally, यदि पोएट्री नेचुरली नहीं आएगी, <clears throat> naturally का मतलब है अपने आप आपके मन से जब पोएट्री नहीं आएगी, <clears throat> ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार से पत्तियाँ अपने आप पेड़ से आती हैं। देखिए आप जानते हैं नेचुरल का मतलब होता है प्राकृतिक, पेड़ होता है, पेड़ में प्राकृतिक रूप से पत्तियाँ अपने आप आती हैं। तो यहाँ पर भी ये कथन कहता है कि यदि पोएट्री आपकी अपने आप नहीं आ रही है जिस तरीके से पेड़ में पत्तियाँ आती है, तो कहता है it had, it had better not come at all. तो इससे बेहतरीन बात ये होगी कि ये आए ना। इस पोएट्री जब अपने आप तुम्हारे मन में पोएट्री नहीं आ रही है नेचुरली, तो इससे अच्छा है कि ये आए ना। तो ये एक्चुअली ये आंसर है इसका ऑप्शन। तो इसमें जो लेटर था, उन्होंने जो लेटर लिखा था टू जॉन टेलर को 1818 में कीट्स ने लिखा, ये लेटर उन्होंने जॉन टेलर के लिए लिखा और तब उन्होंने 1818 में ये लिखा अपनी पोइट्री में। So I hope this answer is clear to everyone. Moving on to the next question, that is your sixth. <coughs> Sorry for the disturbance. Yes, next question है, in spite of his transcend-, uh, transcendental genius, Keats never was nor ever will be a popular poet, said Shelley. देखिए शे-, शैली जी ने कहा था कि in spite of his transcendental genius, उनकी जो ट्रांस मतलब उनको जो जीनियस है वो थोड़ा अलग है, तो वो ट्रांस, ट्रांस है इसलिए वो कह रहे हैं। तो कीट कभी never was nor ever will be a popular poet said Shelley, वो कभी एक पॉपुलर पोइट नहीं हो सकता, शैली जी ने कहा था। Why did Shelley commented so? अब अगर ये क्वेश्चन पूछता है कि ऐसा शैली जी ने क्यों बोला होगा, क्या रीज़न रहा होगा, तो उसका रीज़न ये था कि कीट की जो पोइट्री थी वो डिवॉइड थी किससे, उसमें रिवोल्यूशनरी स्पिरिट नहीं था। क्योंकि अगर आपने शैली जी का वर्क पढ़ा होगा तो शैली जी का वर्क हमें रिवोल्यूशनरी ज़्यादा दिखाई देता है, ठीक है। तो वहाँ पर हमें ये दिखाई देता है कि ये ज़्यादा रिवोल्यूशन, विद्रोह, इन तरीके की चीज़ों को ज़्यादा मानते थे। तो इस वजह से इंस्पाइट, इसी वजह से इन्होंने कहा कि इनके उसमें वो कीट के वर्क में शैली को लगता था कि ऐसा तो कोई इनके अंदर काम है ही नहीं जो एक रिवोल्यूशनरी स्पिरिट होना चाहिए वो इनके कहीं भी वर्क में नहीं दिखता।
तो इस वजह से इन्होंने इस चीज़ को कहा and never did support the rebellious, और उन्होंने इसीलिए इसको कभी तो Shelley got angry, actually Shelley ji को गुस्सा आ गया और उन्होंने क्रिटिसाइज ना तो केवल कीट को ही किया बल्कि वर्ड्सवर्थ जी को भी इन्होंने कीट, कीट जैसे कीट को इन्होंने, अ, डिवॉइड ऑफ रिवोल्यूशनरी स्पिरिट कहा, ऐसे ही इन्होंने किसको कमेंट भी करा है, पीबी शैली जी ने वर्ड्सवर्थ जी को भी करा है। Next, I hope the answer is clear to everyone. Seventh question पे चलते हैं। This is the seventh question. John Keats dedicated Endymion to. अब जॉन कीट्स ने ये जो एंडिमियन है ये किसको डेडिकेट करते हुए लिखी? तो ये इन्होंने डेडिकेट की थी, uh, the memory of, in the memory of Thomas Chatterton. जो चैटरटन थे उनकी याद में उन्होंने एंडिमियन को डेडिकेट किया था। आपको पता होना चाहिए कि जॉन कीट का ये पहला पब्लिश्ड वर्क है एंडिमियन। ये फर्स्ट पब्लिश हुई थी 1818 में by Taylor and Hensley. Hensley और टेलर के द्वारा, कहने का मतलब है एंडिमियन एक ऐसी पोयम है जॉन कीट्स के द्वारा जो सबसे पहले पब्लिश हुई थी 1818 में। किसके, किसके वजह, किससे हुई थी पब्लिश? टेलर और Hensley of Fleet Street in London, ये उनका एक पब्लिकेशन था। जॉन कीट ने ये डेडिकेट किया है एंडिमियन को थॉमस चैटरटन की मेमोरी के लिए, जो कि एक इंग्लिश पोइट थे और वो स्यूडो मीडियल पोइट्री भी थे, मतलब उन्होंने मिडिवल पीरियड में पोइट्री भी लिखी है और उन्होंने सुसाइड कर लिया था, डाइंग ऑफ आर्सेनिक, आर्सेनिक की पॉइजनिंग के वजह से वो मर गए थे, मतलब उन्होंने सुसाइड कर लिया था। और उनका जो काम था, उनकी जो डेथ थी वो बहुत ज़्यादा डिस्कस हुई जब वो मर चुके थे, पोस्टुमसली उन, उनके कामों को ज़्यादा आगे देखा गया। एंड हैड एन इन्फ्लुएंस, और उनका बहुत ज़्यादा प्रभाव रहा रोमांटिक मूवमेंट में। तो Thomas, Thomas Chatterton is the right answer. Moving on to the next question, question number eight. Question number eight है आपका, Keats addresses the Grecian urn as an attic shape, attic shape in his ode on a Grecian urn because it was. अगर आपको पता हो तो ग्रेशियन का मतलब होता है ग्रीस, ग्रीस से रिलेटेड है। ओड आप जानते हो प्रेयर होती है, अर्न, अर्न को कलश कहते हैं, ठीक है। तो वो ये बोल रहे हैं कि जो कीट है वो एड्रेस करता है ग्रेशियन अर्न को, एक एटिक शेप को कहता है वो, एटिक शेप। तो क्यों कहता है वो? वो इसलिए कहता है क्योंकि वो क्या है, उसमें सारा का सारा जो भी कलश में जो काम है वो क-, क-, जो कलाकारी है वो ग्रीस के बारे में है, फ्रॉम ग्रीस। तो आप इसको लिख सकते हैं क्योंकि जो ओड ग्रेशियन अर्न है जॉन कीट के द्वारा 1819 में लिखी गई थी और 1820 में पब्लिश हुई, जिसमें पन, मतलब ये इसके जो नंबर थे वो 15 इशू मैगजीन में इशू हुई और इसमें इन्होंने इंस्पायर किया है जो भी ग्रीस के जो जितने भी आ, हम बोले तो जो भी उनका ट्रेडिशनल या आइडियलिस्टिक पिक्चर्स होती हैं वो उस कलश में दिखाई गई हैं, तो ग्रीस से रिलेटेड है। I hope this is clear to everyone. Moving on to the next question, question number ninth. Ninth question है आपका, what according to Keats will the urn remain to man when old age shall his generation waste. अब कीट के अनुसार जो अर्न है, जो कलश है, रिमेन टू मैन, मैन के लिए वो क्या रह जाएगा जब ओल्ड एज शैल, जब बुढ़ापा आएगा और ये जनरेशन उसको वेस्ट कर देगी। तो उस, वो कहते हैं इसके लिए उन्होंने कहा कि ये एक a friend will remain to man, मतलब ये जो अर्न रहेगा ये क्या रहेगा, उसके लिए एक दोस्त के समान रहेगा। अ, इन्होंने लास्ट लाइन जो है स्टेंजा की ode on a Grecian urn में कहा है। और पोइट को ऐसा लगता है कि जो अर्न है वो एक दोस्त की तरह है, ह्यूमैनिटी है जिसके अंदर, और दोस्त उसके अंदर दोस्ती छिपी हुई है जो बहुत लेस इन पर्टिकुलर ट्रुथ, ये हम कह सकते हैं कम सच्चाई में अगर हम बात करें तो अर्न ने कहीं ना कहीं ह्यूमन काइंड को सिखाया है मोर इन the fact, सच्चाई के बारे में, और ये मैसेज ट्रुथ को ही बताता है कि सच्चाई कितनी सुंदर है। तो this is all about this work. I hope it is clear to everyone. किसी को समझ में ना आए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The description that does not refer to Keats, the, uh, to the, sorry, the description that does not refer to Keats Grecian urn. अब ग्रेशियन अर्न में यहाँ पर कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो डिपिक्ट नहीं करती हैं? तो देखिए इसमें सिल्वियन हिस्टोरियन को करती है, एटिक शेप अभी हमने थोड़े पहले क्वेश्चन में समझा है, ये कोल्ड पेस्टोरल को भी जिक्र करती है, लेकिन यहाँ पर कहीं पर भी मिस्टीरियस प्रीस्ट की बात नहीं है, तो इसलिए this is the right answer. तो इसका जो जिस जो डिस्क्रिप्शन है उसमें जो पॉट, जो ग्रीक अर्न है जिसे मैं कलश कह रही हूँ, कलश कहते हैं या पॉट कह लो, उसमें इस चीज़ के बारे में जिक्र नहीं है, उसका डिस्क्रिप्शन नहीं है। Next moving on to the next question, question number eleventh. Question number eleventh चलते हैं।
To what kind of an altar does the priest lead the garlanded hair of heifer in Keats Ode on a Grecian urn? To what kind of altar, किस प्रकार का जो कपड़ा है एक प्रीस्ट ने अपने गार्लैंड की तरह उसको हेफर में कीट्स में पहना है, और ode on a Grecian urn, किसमें, जो ode on a Grecian urn, ये जो एक इनकी जो ओड है कीट्स जी की, उसमें तो उसमें अगर हम बात करें तो जो मिस्टीरियस प्रीस्ट है जिसकी बात कर रहे हैं, मिस्टीरियस रहस्यमयी जो प्रीस्ट पुजारी है, वो इसको वो किस तरीके का पहनता है, वो ग्रीन कलर का ऑल्टर, ऑल्टर पहनता है, ग्रीन कलर का ऑल्टर पहनता है। This is the right answer, right. To what green altar O mysterious, तो वो लाइन भी ऐसी है, to what green altar O mysterious priest led thou the heifer lowing on the skies. ये लाइन आती है लाइन नंबर 32 से 34 में इस चीज़ का जिक्र किया हुआ है पोयम में। नेक्स्ट आते हैं, moving on to the next question. Next है ट्वेल्थ क्वेश्चन है, who among the following is known for Hellenic spirit. Hellenic spirit के लिए किसको जाना जाता है? तो हेलेनिक स्पिरिट के लिए जॉन कीट को जाना जाता है, क्योंकि he was not a classical scholar, वो तो क्लासिकल स्कॉलर तो थे नहीं, लेकिन फिर भी वो फेमस हुए अपनी हेलेनिज्म के लिए। एक टर्म है जिसका मतलब होता है लव फॉर ग्रीक। हेलेनिज्म जो ये वर्ड है हेलेनिज्म से, ये है love for Greek art, Greek की आर्ट के लिए, कल्चर के लिए, वहाँ का रहन सहन। तो कहीं ना कहीं ये देखा गया है कि जॉन कीट को, ग्रीक के जो, जो कल्चर था उनको उससे बहुत ज़्यादा अटैचमेंट था। ग्रीक मतलब Keats has an inborn love था उनके लिए ग्रीक का, और उनका रिलीजन को वो खुश होते थे उससे, उसकी सुंदरता से बड़े महसूस होते, उन्हें अच्छा लगता था, और इसीलिए इनका नाम दिया गया है हेलेनिक स्पिरिट ऑफ रोमांटिसिज्म भी आगे एक लाइन आती है, ठीक है। तो आपका जो आंसर आएगा that is your John Keats. Moving on to the next question, question number thirteen. Thirteen पे चलते हैं। Hard melodies are sweet but those unheard are sweeter, these lines have been taken from. ये बहुत ही अच्छी लाइन है कि जो हार्ड मेलोडीज़ हैं वो मीठी तो होती हैं, लेकिन जो हम सुनते नहीं हैं वो और मीठी लगती है। ये तो आप जानते ही हो ना, दूर के ढोल सुहावने होते हैं, जो हमारे पास होता है वो हमें ठीक ही लगता है, फीका ही लगता है, लेकिन जो हमसे दूर होता है वो उसकी हमें बहुत वैल्यू होती है कि अरे यार ये हमें मिल जाता। तो ये ode on a Grecian urn पे ही, अर्न से ही लिया गया है। Moving on to the next question, question number fourteen. Fourteen question को डिस्कस करेंगे।
With which of the following poets a writers is noted for, एक मिनट इसमें क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिए। With which of the following poets do we associate the pictorial quality of poetry? तो पोइट्री का जो पिक्टोरियल क्वालिटी है वो किससे जोड़ा जाता है? तो पिक्टोरियल क्वालिटी को जॉन कीट्स की द्वारा, मतलब जॉन कीट्स को ही उससे जोड़ा जाता है। ऑब्वियस सी बात है, पिक्टोरियल क्वालिटी उन्हीं के लिए जानी जाती है क्योंकि उनके अंदर एक सेंस है जॉय का, वो एक एक्सेलेंट मैनर में उसको महसूस करते हैं और वो सबसे ज़्यादा वर्ल्ड के फेमस पेंटर भी रहे हैं। इंग्लिश पोइट्री में उनको जाना जाता है। He is one of the greatest word painter, शब्दों के पेंटर्स हैं, मतलब जिनको शब्द कला लिखने बहुत अच्छी आती है, इसलिए उनको पिक्टोरियल मतलब वर्ड राइटिंग, तो इसीलिए कीट्स के लिए कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, फिफ्टीन क्वेश्चन है। John Keats died at the age of, John Keats की मृत्यु कब हो जाती है? उनकी मृत्यु हो जाती है कितने साल के रहते हैं वो जब, तो वो रहते हैं जब 26 साल के, बहुत यंग एज में चले जाते हैं। ट्यूबरक्लोसिस की वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है। आप वैसे भी अगर आपको याद करना है तो रटना नहीं है तो 1821 इनका जन्म याद रखिए, और जिस दिन इनकी मृत्यु हुई है, मतलब he was born in 17 आपके 95 में, 1795 में इनका जन्म, जन्म हुआ है, ये मरण हुआ है, तो इससे निकाल लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 26। तो 26 is the right answer. Next, next question है, जॉन कीट्स डाइड ऑफ, अभी मैंने ऊपर बता ही दिया वो किससे मरते हैं, तो उनका मरने का, अब देखिए एक चीज़ है ये एग्जाम में याद रखिए, मैंने बोला ट्यूबरक्लोसिस, ट्यूबरक्लोसिस से उनकी मृत्यु होती है, ट्यूबरक्लोसिस को कंजम्पशन भी कहते हैं। समझ में आ गया? ये एग्जाम में बहुत बार कंफ्यूज करने के लिए बच्चों को जरूर लिख के दे देते हैं कि बच्चा समझ ही ना पाए कि कॉलरा, टाइफाइड, रेनल, अब यहाँ ऑप्शन तो दिया ही नहीं है ट्यूबरक्लोसिस, तो अब हम क्या करें क्या करें, तो कंजम्पशन को ही ट्यूबरक्लोसिस भी कहते हैं। So this is the right answer. Moving on to the next question, seventeen question, seventeen question है, देखिए थोड़ा सा ये हिल रहा है बोर्ड, ये है नेक्स्ट क्वेश्चन है, the line thou was not born for death immortal bird occurs in. अरे तुम मरने के लिए पैदा नहीं हुई हो इमॉर्टल बर्ड, तुम तो अमर रहने वाली हो, तुम मरने के लिए पैदा नहीं हुई हो। तो बहुत अच्छी लाइन है और आप सभी को मुझे याद आ रहा है ode to nightingale, the nightingale के लिए ये कहा गया है, ठीक है ना। किसके लिए कहा गया है? वो जो नाइटिंगल रहती है ओड टू नाइटिंगल में जो नाइटिंगल है उसके लिए, वो बर्ड के लिए कहता है ये। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन क्वेश्चन पे चलते हैं। <clears throat> Let's have a look. The odes of Keats are, अब अगर आपको पूछा जाए तो कीट्स की जो ओड्स हैं वो किस प्रकार की हैं, तो वो हमेशा रेगुलर रही हैं। हर ओड इनकी क्या है, रेगुलर है। नेक्स्ट चलते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> Keats poem, it should come poem, Keats poem La Belle Dame Sans Merci, बहुत फेमस पोएम भी है ये, है ना। तो ये कहता है ये क्या है, what is it, ballad है, सोनेट है, एलेगी है, ओड है। तो मुझे पता है, सबको पता होगा इसका आंसर, ये क्या है, एक बैलेड है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसको एक्सप्लेन करने की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी, इसलिए इसको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं किया। जहाँ ज़रूरत लगेगी मैं ऑटोमेटिकली एक्सप्लेन कर दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the year was the year dash was the culminating point in Keats career. कौन सा ऐसा पॉइंट था करियर का, <clears throat> कौन सा ऐसा साल था जिसमें जो कीट्स है वो बहुत ही प्रोडक्टिव ईयर रहा। कल्मिनेटिंग का मतलब है प्रोडक्टिव ईयर, तो वो हम कह सकते हैं 1819 इनके जीवन में बहुत ही प्रोडक्टिव ईयर रहा है, क्योंकि इन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा पोइट्री को इसी पीरियड में कंसिडर किया था। And, uh, poetry after which he could not, उसके बाद फिर ये कुछ प्रोड्यूस नहीं कर पाए, और जो क्वालिटी वर्क था ड्यू टू इलनेस की वजह से उस कारण भी नहीं कर पाए। एंड उसके बाद तो फिर उनकी मृत्यु हो गई थी 1821 में कंजम्पशन के थ्रू। अभी थोड़ी देर पहले भी ये क्वेश्चन आया है। तो 1819 ही इनका क्या रहा है, प्रोडक्टिव ईयर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 21 क्वेश्चन पे चलते हैं। Which poem of John Keats have the theme of fatal magical love luring man to his doom? तो ये ला बेला डैमसन्स मर्सी की लाइन है, ये सबको याद होगी I think. ये किसकी लाइन है? Magical love luring man to his doom. वो बोलता है ना कि भाई एक ये मैजिकल लव है जो आकर्षित करती है इंसान को अपने मरने की तरफ, और ये थीम भी रहता है उसका। ठीक है, तो किसकी है ये? La Belle Dame Sans Merci. Next question पे चलते हैं। Then is your 22 question. 22 ये है। Read the following lines of the poem and answer the question that follows. अब क्वेश्चन पहले लाइन को पढ़ लेते हैं। Yes, I must pass them for a nobler life, where I may find agonies, the strife of human hearts. कहता है ना, yes I must pass them for a nobler life, मैं उनको नोबलर लाइफ के लिए ज़रूर उनको आगे बढ़ाऊंगा जहां मैंने बहुत दुख देखा, मैंने तकलीफ देखी ह्यूमन हार्ट में। Which characteristics of the poet creation do we find? ये कौन सी लाइन है जो to strive the human heart, ये किसको इंडिकेट कर रहा है? ये इंडिकेट कर रहा है इंसानियत को, ह्यूमैनिटेरियन को कर रहा है कि मैं ह्यूमन हार्ट स्ट्राइव, तो वो ये जो लाइन है ये ह्यूमन ह्यूमैनिटेरियन मतलब इंसानियत की बात कर रहा है।
तो कहीं ना कहीं ये कैरेक्टरिस्टिक है जो पोइट ने क्रिएट किया है, ठीक है ना। और जो ये एक्सट्रैक्ट है ये लिया गया है कौन सी पोएम से, स्लीप एंड पोइट्री से लिया गया है। इसका जो वर्क है that is sleep and poetry. आप साथ साथ में लिखते भी रहिए तो आपको याद भी रहते रहेंगे। Moving on to the next question, that is your 23 question we are discussing right now. <clears throat> In which of his odes Keats wondered, do I make or sleep? क्या मैं जगा हूँ या मैं सोया हूँ? तो ये इसने, ये कीट्स जी की कौन सी उसमें से लिया गया है, ओड से लिया गया है। तो ये लाइनें ली गई हैं नाइटेंगल से, ओड टू नाइटेंगल से ली गई हैं, जब वो अपने मन में जो दुविधा है, उस कॉन्फ्लिक्ट उनके दिमाग में चल रहा है, एक सच्चाई है एक तरफ, दूसरी तरफ रोमांटिक आइडल है जो नेचर के प्रति है। तो इस वजह से जब चिड़िया गाना गाती है वो वैसे दुखी रहते हैं, उदास रहते हैं, लेकिन उसके बाद एक चिड़िया गाना गाती है तो उसको ऐसा लगता है ये मैं सपना तो नहीं देख रहा हूँ कहीं, ऐसा तो नहीं मैं जगा हूँ या मैं सोया हुआ हूँ। तो ये कीट्स जी की ओड टू नाइटेंगल से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 24 क्वेश्चन पे चलते हैं। Here lies one whose name was writ in water, who is here spoken of. कहता है here lies one whose name was writ, writ का मतलब लिखा हुआ है, in water, who is here spoken of, यहाँ पर हियर कौन है, किसकी बात की जा रही है? तो yes of course he is none other than Keats. Keats की बात की जा रही है क्योंकि उनके एपिटैफ, जब वो मर जाते हैं तो मरने के बाद उनके एपिटैफ पे लिखा रहता है। ये एपिटैफ मुझे लगता है सभी लोग जानते होंगे। एक इंस्क्रिप्शन होता है जो एक पत्थर जिसमें लिखा रहता है, जहाँ दफनाया जाता है वो पत्थर पे इंस्क्रिप्ट नहीं क्या लिखा लिखा रहता है, उसको एपिटैफ कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, 25 पे। 25 question is your, which volume of poetry by Keats contained a poem Hyperion? तो वो कौन सा वॉल्यूम है जिसमें हाइपरियन की बात करी है? तो वो वॉल्यूम है लेमिला का लिया गया है। एक्चुअली वो लेमिलिया, हर्पियन और, और भी बाकी चीज़ें जो इन्होंने पब्लिश करी हैं, और ये पब्लिश इन्होंने करी थी थर्ड वॉल्यूम में। इन्होंने किस में करी है? थर्ड वॉल्यूम में इसका जिक्र किया है। I hope it is clear to everyone. 1820 में थर्ड वॉल्यूम में लेमी, लेमिया, लेमिया भी आ सकता है, हाइपरियन और, और भी बहुत सारी चीज़ों को इन्होंने वहाँ पर एपिक में, जो इनका इंग्लिश रोमांटिक पोइट जो जीन जॉन कीट्स के द्वारा लिखा गया है, वहाँ इसको दर्शाया गया है वॉल्यूम 3 में। क्वेश्चन चलते हैं 25 क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Keats was a victim of rap on knuckles. Rap on knuckles ये विक्टिम था। The underline idiom denotes what? ये रैप ऑन नकल्स ये लिटरेरी टर्म है, इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब होता है सीवियर क्रिटिसिज्म, मतलब बहुत, रैप ऑन नकल्स का मतलब क्या होता है? बहुत ज़्यादा आलोचना, बहुत ही खराब आलोचना जिसे कहते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा, जिसमें ऐसा लगे बहुत ही निंदा करी गई हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन पे चलते हैं। I think we have discuss, yes, twenty seven पे चलते हैं। Select from the following the name of the author on whose grave the words he choose himself are carved. Here is one whose name is written in water. अभी भी ऊपर ही आया था। यहाँ देखो वो आदमी पड़ा है जो पानी, जिसका ना, जिसका क्या है, पानी में पड़ा हुआ है। तो ये अगेन जॉन कीट्स का इंस्क्रिप्शन है, उसी में इन्होंने लिखा हुआ था। I hope it's clear to everyone. Next चलते हैं, नेक्स्ट लाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट पे चलते हैं। ट्वेंटी एट क्वेश्चन है आपका, for which profession John Keats had licence but never practice. ऐसा कौन सा प्रोफेशन था जिसे जॉन कीट्स को लाइसेंस भी मिल गया था लेकिन उन्होंने कभी प्रैक्टिस नहीं करी। तो आपको थोड़ा सा इनकी बायोग्राफी की बात बता दें तो जॉन कीट्स पेशे से वैसे मेडिसिन, मतलब कि वो मेडि-, फार्मासिस्ट, मेडिसिन में काम कर रहे थे और उन्हें इसका लाइसेंस भी मिल गया था। वो सर्जन बनना चाहते हैं, वो किसी सर्जन के अंडर में जाके अप्रेंटिस का कोर्स भी कर रहे थे एंड मॉन्टन में, लेकिन उनको यहाँ से लाइसेंस भी मिल जाता है, लेकिन उन्होंने कहा मेरे के मेडिसिन और ये सब नहीं पढ़ना, मुझे तो सिर्फ पोइट्री करनी है। तो ये है वो फार्मासिस्ट और एपोथेकरी, ये वर्ड है जो इससे पहले वो करते थे, पोइट्री से पहले। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन है आपका, which of the following books was translated by John Keats. John Keats से कौन सी किताब ट्रांसलेट की गई थी? तो आपको याद होनी चाहिए कि जॉन कीट ने एनियड को बहुत ज़्यादा क्या करा और एंड कंटिन्यूड लर्निंग फ्रेंच, उन्होंने इस फ्रेंच बहुत पढ़ी, तो एनियड जो है उसको इन्होंने क्या किया, ट्रांसलेट किया। लेटर उन्होंने इसको टेम्प्ट किया एज ए आइडियलिस्टिक रोमांस में और उसको ब्यूटीफाई भी किया है इमेजिनरी, इमेजिनेशंस के द्वारा। तो Aeneid is the option A is the right answer. Next question है आपका थर्टीएथ क्वेश्चन है, what caused John Keats, what caused John Keats death. ये क्वेश्चन देखिए दोबारा इसी के अलग तरीके से पूछा गया है, तो यहाँ पर ट्यूबरक्लोसिस दिया है, तो tuberculosis will be the right answer. Next question है, who said Keats was a Greek. ऐसी बात किसने कही कि कीट क्या है, ये तो ग्रीक है, तो ये पीबी शैली ने उनको कोट किया था। ठीक है, नेक्स्ट थर्टी टू क्वेश्चन पे चलते हैं।
The most notable characteristic of Keats poetry is, Keats की जो पोइट्री है उसमें हमें सबसे ज़्यादा क्या दिखाई देता है? तो सबसे ज़्यादा हमें उनके उसमें सेंससनेस दिखाई देती है। सेंससनेस सेंस दिखाई देते हैं, जो हमारी देखना है, सुनना है, टच करना है, स्मेल करना, टेस्ट करना, ये सारे जो सेंस होते हैं ये उनकी पोयम में हमें, उनके वर्क में हमें ये दिखाई देती है पोइट्री में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> next question is your 33. Which of the following poets does not belong to the Lake School? इसमें से कौन से पोइट लेक स्कूल में नहीं थे? <clears throat> तो देखिए कॉलरिज, वर्ड्सवर्थ, साउदी, ये तीन तो लेक पोइट्स कहलाए जाते हैं, कीट्स नहीं थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> today I am my I have caught my throat, so might be sometimes it happens that I have to do so, so please इसको नज़रअंदाज कीजिए, है ना, <clears throat> and sorry for the disturbance if you feel so. तो देखिए, which work was described by Keats as a feverish attempt rather than a deed accomplished. ऐसा कौन सा काम ऐसा है जिसमें लगता है इसको, इनको तो बुखार हो गया है कि इस चीज़ को करना ही करना है बजाय उसमें घुसने के, तो वो वर्क था इनका हाइपरियन। हाइपरियन में आपको मैंने बताया था अभी थोड़ी देर पहले कि जॉन कीट ने एक, मतलब एक तरीके से दिखाई दे तो रोमांटिक पॉइंट के रूप में इसको दिखाया गया, रोमांटिसिज्म दिखाया गया इसमें। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन, ये क्वेश्चन दोबारा आया गया है, मतलब दोबारा ये टाइप हुआ है, तो डजेंट मैटर, ये आंसर आप सभी को पता होना चाहिए। व्हेन डिड कीट डाई, तो ये सब आपको सभी को पता होना चाहिए कि कीट की मृत्यु कब होती है, तो मुझे लगता है सभी आंसर दे रहे होंगे 1821 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कीट, नेक्स्ट क्वेश्चन है 36 क्वेश्चन पे चलते हैं। Keats dropped the first stanza on which ode. अब देखिए ये माना जाता है कि ओरिजिनली ये बात हुई थी कि कीट्स ने एक ओड में पहले स्टेंजा को हटा दिया था, तो वो कौन सा ओड था जिसमें से उन्होंने इसको हटाया? तो वो ओड टू मेलनकली था। इसमें एक्चुअली ये क्लासिकल थीम थी, इसमें जो कैरेक्टर्स थे, जगह थी, वो एज अ साइक, लीथे और प्रॉस्परीन थी, और इसमें डायरेक्टली रीडर को ऑब्जेक्ट के थ्रू और इमोशन के थ्रू, मतलब हम कह सकते हैं रीड, रीडर के बजाय इसको डायरेक्ट इमोशन में डाल दिया गया। तो पोयम एक शॉर्टेस्ट हो गई ओड कीट्स के लिए जो 1819 में लिखी गई थी, और ये तीन ही स्टेंजा में लिखी गई थी, और जो ओरिजिनल इसका फर्स्ट स्टेंजा था उसको हटा दिया गया था जब इसको पब्लिश किया गया था 1820 में। So the answer is melancholy. So moving on to the next question, 37 पे चलते हैं। 37 क्वेश्चन है, which Which of the, which poem of the Keats, which poem of the Keats has the following lines? Hard melodies are sweet. अभी ये दोबारा रिपीट हुआ है, हो सकता है ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका होगा, आ, तो कोई बात नहीं, आपको इसका आंसर तो पता ही है। वो कहता है ना, unheard as sweeter therefore yet soft pipes play on, ये थोड़ा और आगे बढ़ा दिया। तो कहने का मतलब है जो हार्ड मेलोडीज जो हम रोज़ सुनते हैं वो मीठे तो लगते हैं, लेकिन जो हम सुनते नहीं हैं वो हमें ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो ओड टू ग्रेशियन अर्न से रिलेटेड है, वहाँ से ली गई है ये लाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty eight, thirty eight question है आपका, for whom Keats used the term egotistical sublime. ये क्वेश्चन बहुत बार आता है एग्जाम में और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। इगोस्टिकल स्लाइम किसको कहा, फॉर हुम मतलब किसके लिए कीट ने ये बात कही? तो कीट जी ने ये बात विलियम वर्ड्सवर्थ जी के लिए कही थी, क्योंकि एक सेंसर था विलियम वर्ड्सवर्थ के खिलाफ। तो 1818 के लेटर में जो वुड हाउस में इन्होंने लिखा था, वहाँ इन्होंने उसको फ्रेज को डाला था विलियम वर्ड्स जी, वर्थ जी के लिए, जॉन कीट्स ने। Next question number 39, which of these is not a work by John Keats? तो आपको पता होना चाहिए ओड टू ऑटम भी इनका, इजाबेला भी इन्हीं का है, the pot of Basil वही जो हो गया पोट ऑफ बेसिल जिसमें कलश है, अर्न है, तो ये भी इनका है, लेकिन तुलसी का जो पॉट है और ये टू the night ये इनका नहीं है। Is that clear? चलिए, ये किसका है वैसे अगर पूछा जाए टू नाइट किसकी है, तो अगर कभी आ जाए तो ये शैली जी की है, पीवी शैली लिखेंगे आप answer. Moving on to the next question, question number 40. F. Scott Fitzgerald was a great admirer, admirer of the poetry of John Keats, so much so that he named one of his novels with a line from one of the poems of Keats. Oh my God, which poem was it? देखो जो एफ स्कॉट फिट्जरलैंड थे, फिट्जरलैंड था, वो इतना ज़्यादा जॉन कीट्स से प्रभावित था कि उसने अपने नोवेल में एक लाइन जो, जो कीट है उनकी पोयम से ली है। तो वो कौन सी पोयम से ली गई लाइन है? तो वो है आपकी ओड टू नाइटिंगल, वहाँ से उन्होंने इसको लिया है। और उसमें टाइटल उन्होंने एक्चुअली ये एक ऐसा फ्यू सर्वाइविंग रिकॉर्डिंग है फिर जब वॉइस में जिसमें उन्होंने इस चीज़ को रिसाइट किया है, मतलब गाया है इसको सेम इसी तरीके से जिस तरीके से जॉन कीट्स जी ने गाया था। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> ये क्वेश्चन आता है which of the John Keats first poem, तो पहली पोएम जॉन कीट्स की कौन सी है? तो जो फर्स्ट पोएम की अगर हम बात करें, एग्जाम में अगर आ जाए तो ये लिखना आप, on first looking into Chapman's Homer. ये इनकी पहली पोएम है 1816, मतलब 1816 में ये इन्होंने लिखी थी, राइट। और इस पोएम में पेट्रार्कन सोनेट है ये, और इसको ऑक्टेव और सेस्टर राइम के थ्रू इसको क्या किया गया है, लिखा गया है। Then I hope this is clear to everyone. Moving on to forty second question, this is the right way. देखिए क्वेश्चन है, Endymion by Keats is the story of a young shepherd. ये एक जो एंडमियन है ये स्टोरी है एक यंग शेफर्ड की, loved by the moon goddesses, जो किसके द्वारा प्यार किया जाता है, जो गॉडेसेस है मून उससे। Keats took the story from, के जो ये कीट्स हैं उन्होंने इस स्टोरी को एक्चुअली लिया कहाँ से है, तो उन्होंने ग्रीक माइथोलॉजी से लिया है, क्योंकि हमने देखा कि कीट्स को ग्रीक से बड़ा ज़्यादा, अ, एक कहते हैं ना इमोशन और अटैचमेंट था, वहाँ के कल्चर, वहाँ क्या है, उनको इस चीज़ के बारे में बड़ी जिज्ञासा थी। और उन्होंने एंडमियन में ही इस वर्क को बताया भी है कि ग्रीक के प्रति उनका कितना ज़्यादा प्रभाव पड़ा है ग्रीक का उन पे। तो this is story from Endymion, और ये ग्रीक माइथोलॉजी पे ही स्टोरी को लिया गया है। Moving on to next question, then comes your 43 question. Let's discuss that. This is your 43. To some of his contemporaries, he appeared as a member of the Cockney School of Poetry. Who is he? देखिए ये कहा जाता है कि कीट्स जी ने बहुत अच्छे स्कूल से पढ़ाई नहीं करी, और ये भी कहा जाता है कि भाई कॉकनी स्कूल मतलब ऐसे स्कूल जो बदनाम स्कूल है, वो पोइट्री नाम दिया गया है इनको, डिल्यूसिवली मतलब डिसिसिवली इनकी बुराई की गई है। लोगों ने, बहुत सारे ऑथर्स हैं जिन्होंने उनको बोला अरे इनके स्कूल तो ऐसा है जो चर्च से जैसे घंटी बजती है वैसे ही बजते थे, मतलब प्राइवेसी नहीं है, बहुत अच्छे स्कूल से इनकी पढ़ाई लिखाई नहीं हुई है, तो इस वजह से ये कॉकनी स्कूल जो है ये नाम दिया गया ऑफ पोइट्री। तो yes of course this is for Keats. कौन है मेंबर इसमें? To some of his contemporary he appeared as a member, तो ये मेंबर रहे हैं, कीट्स रहे हैं इसके मेंबर। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है 44। 44 is the next question. Who said Who said my heart aches and a drowsy numbness pain? किसने कहा कि मेरा हृदय दुखता है और मुझे ड्राउजी मतलब नींद वाली, नम्बनेस मतलब बिना दर्द के मेरे को ऐसा होता है कि दर्द हो रहा है, मतलब नम्बनेस कोई उसमें वो नहीं है, चैन नहीं है, बेचैनी है। तो ये line again ode to Nightingale से ली गई है और of course this is the work by Keats. तो कीट्स ये तब बोलते हैं जब उनकी पोएम कॉन्फ्लिक्ट है, जब वो सच्चाई और जो रोमांटिक नेचर की जो, जो कोयल जो है नाइटिंगेल जब वो गाना गाती है उस पेड़ पे, तो उससे वो बहुत ज़्यादा दुखी होने के बाद वो उसको खुश कर देती है, तब उस चीज़ को बोलता है वो। I hope this is clear to everyone. Next moving on to the next one, 45 question पे चलते हैं। 45 क्वेश्चन है आपका, who said about Keats? Keats के बारे में किसने कहा? He is, he is with Shakespeare, मतलब ये वो है जो शेक्सपियर के जितना ही मानो इसको। तो ये यस कीट्स के लिए कहा गया और ये कहा था मैथ्यू अर्नोल्ड ने। एक्चुअली वेट, हाँ मैथ्यू अर्नोल्ड, एक्चुअली यहाँ पर मिसप्रिंट हुआ है ऑप्शन, क्योंकि यहाँ पर मैथ्यू अर्नोल्ड दिया ही नहीं है और ऑप्शन मैथ्यू अर्नोल्ड है, तो he is the right answer. ये बाय मिस्टेक हुआ है, Matthew Arnold, A R N O L D, Arnold. ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। इस क्वेश्चन का आंसर मैथ्यू अर्नोल्ड है, क्वेश्चन नंबर 45। तो आपको कहीं दिक्कत ना हो तो आप इसको देख लीजिए, मैथ्यू अर्नोल्ड ने कहा था कीट्स के लिए। Is that clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लाख कोशिश करते हैं लेकिन जो टाइप करने वाले होते हैं उनसे एक आधा मिस्टेक कहीं ना कहीं हो जाती है। कोशिश तो हमारी पूरी रहती है कि पूरा सही ढंग से देखें, लेकिन देखो टू एरर is human, हो जाता है कभी मिस्टेक, तो प्लीज़ don't mind it. इसीलिए मैं आपको प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर विथ एक्सप्लेनेशन समझा रही हूँ कि कहीं पर अगर गलती है तो आप उसको रिकरेक्ट कर लें और साथ ही साथ आपको याद भी होते चलें। इसी यही मकसद है ये टेस्ट सीरीज़ मैराथन कराने का। अदरवाइज़ तो मैं आपको फटाफट ऑप्शन बताकर भी इसको ख़त्म कर सकती थी, लेकिन I am taking this time just because for the sake of you कि जिससे आपको किस प्रकार से इसी से रिलेटेड और कितने प्रकार से प्रश्न बन सकते हैं, तो इस तरीके से आपको समझाया जा रहा है। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये बाइलिंगुअल है। जिन बच्चों को देखिए, चाहे जो भी है, हमारी मातृभाषा हिंदी है, तो हम जितना हिंदी में समझ पाते हैं शायद अंग्रेजी में समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, तो इसलिए इसको हिंदी लैंग्वेज में बड़ी आसान भाषा में मैंने आपको आसानी से आंसर्स को समझाया है विथ एक्सप्लेनेशन, जहाँ जहाँ ज़रूरत लगी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
Keats poverty, sorry, Keats poetry is abundantly and enchantingly sensuous. Who has made this comment about the poetry of Keats? देखिए कीट की जो पोइट्री है उसमें बड़े सेंस है। अभी क्वेश्चन भी आया था पहले आगे, अगर आपको याद रहे कि कीट की पोइट्री को कैसी है, तो सेंसेस है, उसमें सेंस है सारे। तो ये कमेंट किसने किया था? तो ये कमेंट मैथ्यू अर्नोल्ड ने किया था इस चीज़ को, क्योंकि देखो मैथ्यू अर्नोल्ड ने ही इससे पहले वाले क्वेश्चन को देखो तो उसको कहा था ये तो शेक्सपियर के जितने हैं, तो यहाँ पर भी मैथ्यू अर्नोल्ड ही है जिन्होंने उनको किसका दर्जा दिया था, शेक्सपियर का। और उन्होंने कहा कि इनकी पोइट्री में बड़े सेंस है, ये बहुत इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस है कि उन्होंने बहुत ही ग्रेट इंपॉर्टेंस बताई है सेंस की, जो हमारे सेंसेस होते हैं। तो मैथ्यू अर्नोल्ड इन्हें कहीं ना कहीं एक एसे ऑफ क्रिटिसिज्म में उन्होंने इस चीज़ के बारे में बात करी थी। ये कभी क्वेश्चन आ जाए तो आपको आना चाहिए, इन एसेज ऑफ क्रिटिसिज्म, उसमें उन्होंने इस चीज़ का जिक्र किया है। I hope this is clear to everyone. These are 46 questions of John Keats which I have discussed it with you. और आप सभी लोगों से अनुरोध है कि आपको अगर ये वीडियो हेल्पफुल लग रही है, अच्छी लग रही हैं, महत्वपूर्ण लग रही हैं, क्योंकि ये एग्ज़ाम ओरिएंटेड ही बनाई गई हैं, अगर आप इनको कर लोगे, एक से कितने प्रकार के प्रश्न बन के आते हैं, तो मेरा दावा है कि आप ऑथर को डिटेल में स्टडी कर पाओगे। आप इसको एग्ज़ाम में आने वाले क्वेश्चंस को आप यहीं से तैयार कर सकते हैं। तो जिनको भी ये वीडियो अच्छी लग रही है, पसंद आ रही है, या आपके कोई दोस्त हैं जिनको ये ज़रूरत है, जो इसकी तैयारी कर रहे हैं, तो प्लीज़ इस ग्रुप को बढ़ाइए, इस फैमिली को, ये जो आपका जो मैंने ये चैनल क्रिएट किया है उसको आप जितना ज़्यादा हो सके अपना प्यार दें, उसको बढ़ाएं, जिससे मैं और भी ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए material, authentic material free of cost ला सकूं और आप अपनी तैयारी बेहतरीन तरीके से कर सकें। So I hope you love this video और सब्सक्राइब के बाद नोटिफिकेशन बेल ज़रूर क्लिक कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching this video. इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Till then bye, take care.